भोजन, वस्त्र और मकान, ये तीनों ही मनुष्य की मूलभूत आवश्यकताएँ हैं। मनुष्य को जीवन जीने के लिए ये तीन चीज़ें इनकी आपूर्ति होनी ही चाहिए। तो सबसे पहला तो उसको जीवन जीने के लिए भोजन की आवश्यकता होती है, फिर तन को ढकने के लिए वस्त्र की और रहने के लिए एक छत या आवास की आवश्यकता होती है। और ये तीनों ही उसके जीवन के लिए अनिवार्य हैं, उसकी मूलभूत आवश्यकताएँ हैं, ये हम सभी को पता है। और चूँकि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और वो किसी न किसी एक आ, समाज को बिलोंग करता है, समाज का रहने वाला होता है, उसके आसपास आ, किसी समाज के लोग रहते हैं, तो हम ये कहें कि उस घर की आवश्यकता, उस आवास की आवश्यकता उसे क्यों होती है, क्यों पड़ती है उसे एक छत की आवश्यकता? तो हमें मालूम है कि आ, अगर हम बहुत थके हुए हैं तो ऐसा लगता है कि मानो हम रात में अपने घर में थोड़ी चैन की नींद ले लें तो हमारा, हमारी पूरी बॉडी जो है वो रिलैक्स हो जाती है। तो चाहे हम आराम करने के लिए कहें या अपनी आवश्यकता की जितनी भी चीज़ें हैं उनके भंडारण की बात करें, और इसके साथ ही साथ यदि हम बात करें एक सुरक्षा, जो आसपास हिंसक पशु होते हैं या किसी अन्य प्रकार से भी एक सुरक्षा की जो भावना होती है हमारे अंदर, उसके लिए भी हमें आवास की आवश्यकता होती है, एक घर और मकान की ज़रूरत होती है। और इसके साथ ही हम देखते हैं कि अभी हमने कहा कि चूँकि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, तो इस समाज में, किसी भी समाज में रहते हुए उसे अलग-अलग प्रकार के जो धार्मिक आयोजन हैं या हम किसी सामाजिक कार्यक्रम की बात करें, इन सब के संचालन के लिए, ये सब कार्यक्रम के लिए भी उसे एक घर या मकान की आवश्यकता होती है। और मनुष्य जिस स्थान पर भी रहता है, या हम ये कहें कि जिस स्थान का चुनाव वो अपने आवास या मकान बनाने के लिए करता है, तो वहाँ पर वो स्थायी रूप से या अस्थायी रूप से मकान बनाकर रहना शुरू कर देता है। और वही स्थायी या अस्थायी जो आवास है उसे हम मानव बस्ती कहते हैं।
इस मानव बस्ती में आ, मकान भी आ, मकान तो शामिल होंगे ही, घर तो शामिल होगा ही। इसके साथ ही साथ अलग अलग प्रकार की उसकी आवश्यकता की, जैसे कोई दुकान है, ऑफिस है, अलग अलग प्रकार के जो कार्यालय हैं, और हम साथ ही जो परिवहन के साधन, जो सड़क मार्ग हैं, गलियां हैं, इन सभी को मिलाकर हम एक मानव बस्ती कहते हैं। अब हम बात करते हैं कि अभी जैसे हमने कहा कि वहाँ पर जिस स्थान का मनुष्य चुनाव कर रहा है वहाँ पर या तो वो स्थायी रूप से या अस्थायी रूप से एक आवास बनाकर रहता है। तो इसमें दो चीज़ें आ गई कि एक मानव बस्ती में जो अधिवास है या आवास है वो स्थायी भी हो सकता है और अस्थायी भी हो सकता है। अस्थायी मतलब हाँ, वो किसी झोपड़ी या तंबू बनाकर रहे तो वो एक अस्थायी आवास हो गया। जैसे हमें पता है कि बहुत सारी ऐसी जनजातियां हैं जो पशुचारण का काम करती हैं, घुमक्कड़ जीवन जो है वो व्यतीत करती हैं। तो क्या होता है, वो एक स्लैश एंड बर्न जो एग्रीकल्चर है, खेती है, वो करती हैं। तो वो किसी एक स्थान पर जाती हैं, वहाँ पर छोटी सी झोपड़ी बनाकर वो रहते हैं और जब वो वहाँ पर की जो भूमि है उसका उपजाऊपन खत्म हो गया तो फिर वो दूसरी जगह प्रवास करते हैं, फिर वहाँ जाएंगे, फिर वहाँ पर एक अस्थायी रूप से छोटी झोपड़ी बनाकर रहते हैं। तो ये जो इस प्रकार की जो आवास या अधिवास की हम बात करते हैं तो ये अस्थायी हो गया, क्योंकि मनुष्य वहाँ पर स्थायी रूप से परमानेंटली वहाँ पर निवास नहीं कर रहा है। इसके साथ ही साथ हम देखते हैं आप किसी हिल स्टेशन पर चले जाते हैं या इसके अलावा आप कहीं भी जैसे घूमने जाते हैं और आप वहाँ पर कुछ दिन रह रहे हैं तो छोटा सा एक तंबू बनाकर आप वहाँ पर के पर्यावरण का आनंद लेना चाहते हैं, वहाँ पर कुछ दिन रहकर, कुछ दिन वहाँ पर निवास कर कर। तो इस प्रकार से जो अधिवास बनाए जाते हैं ये अस्थायी होते हैं, क्योंकि ये कुछ ही दिनों के लिए वहाँ पर मनुष्य अपने निवास के लिए एक छत का निर्माण करता है अस्थायी रूप से, चाहे वो तंबू हो गया या घास फूस से बनी झोपड़ी हो गई, ये सभी अस्थायी अधिवास हो गए। और जहाँ पर मनुष्य पक्के मकान बनाकर रहता है, पक्के रूप से आ, अपने मकान या आवास का निर्माण करता हो आ, करता है, उसे स्थायी अधिवास या स्थायी बस्ती कहते हैं। तो मकान या अधिवास जो हैं वो स्थायी भी हो सकते हैं और अस्थायी भी हो सकते हैं। और इसके साथ ही साथ हम देखेंगे कि एक छोटी सी झोपड़ी से लेकर ये बस्तियों में एक बड़े-बड़े महल या मकानों का समूह भी हो सकता है।
मतलब ये मकान के भी अलग-अलग प्रकार हो सकते हैं। एक छोटी घास फूस से बनी झोपड़ी, छोटा तंबू या बड़ा-बड़ा महल जहाँ पर हमको मिले, उनका समूह वाली भी बस्तियाँ जो है वो हो सकती हैं। साथ ही अगर हम इन बस्तियों की बात करें तो ये एक छोटे से कस्बे, छोटे से पूर्वे से लेकर जिसमें कुछ जो 15-20 घर हों, तो एक छोटे पूर्वे से लेकर एक बड़े नगर और महानगर तक भी ये बस्ती हो सकती है। और ये तो आकार की बात हो गई। अगर हम कार्य के आधार पर देखें तो ये बस्तियाँ ग्रामीण भी हो सकती हैं और नगरीय भी हो सकती हैं। ग्रामीण देखने से आपको यहाँ पर पता चल रहा होगा, पक्के आ, पक्की गली, कच्ची गलियाँ हैं, कच्चे रास्ते हैं और कुछ कच्चे मकान आपको नज़र आ रहे होंगे। और वहीं पर हम दूसरी जगह देख रहे हैं पक्के मकान और बहुत सारी वहाँ पर सुविधाएँ, मूलभूत सुविधाएँ और बहुमंजिला इमारतें। तो ये कुछ नगरीय अधिवास के उदाहरण हो गए। तो अधिवास या बस्तियाँ जो हैं वो स्थायी भी हो सकती है, अस्थायी भी हो सकती हैं, छोटे पूर्वे से लेकर बड़े महानगर तक हो सकती हैं, ग्रामीण परिवेश की बस्ती हो सक, हो सकती है या फिर नगरीय अधिवास भी हो सकते हैं। तो इसके ये अलग-अलग हम कह सकते हैं कि प्रकार या प्रतिरूप भी जो है वो अलग-अलग इसके हो सकते हैं। अब हम बात करें कि ये जो बस्तियाँ होती हैं, इन बस्तियों के मकान के स्वरूप जो है वो बदलते रहते हैं, बदल बदले जा सकते हैं या हम कहें कि समय के अनुसार ये बदलते रहते हैं। यहाँ पर जो रहने वाले लोग हैं उनके कार्य का स्वरूप भी बदलता रहता है। ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर आ, किसी स्थान पर एक छोटा सा पुरवा या कोई एक आ, बस्ती जो है वो विकसित हो गई और हम कहें यहाँ वहाँ पर कुछ आ, दो चार ही घर थे और वहाँ पर जो काम करने वाले लोग हैं या तो वो एक छोटे दुकान में काम करते हैं या वहीं आसपास ही उनके खेत हैं तो कृषि का कार्य कर रहे हैं। तो समय के साथ-साथ ऐसा नहीं होगा कि हम उतने ही घर और उतने ही कार्य करने वाले लोग जो हैं और वही कार्य करने वाले लोग वहाँ पर नज़र आएंगे। जैसे जैसे समय बदलता जाएगा तो हम ये देखेंगे कि उस बस्ती का आकार भी बढ़ा बड़ा होता जाएगा, बदलता जाएगा, उसका स्वरूप बदलता जाएगा और वहाँ पर जो रहने वाले लोग हैं उनके जो कार्य करने का स्वरूप है वो भी बदल बदलता जाएगा। हो सकता है पहले वो कृषि करते होंगे, फिर बस्तियाँ बड़ी हुई, परिवार का आकार बड़ा हुआ, लोग थोड़ा पढ़े लिखे तो वो किसी नौकरी में लग गए, कुछ बिजनेसमैन बन गए। तो वहाँ पर रहने वाले लोगों के कार्य का स्वरूप भी समय के अनुसार बदलता रहता है, लेकिन चाहे वहाँ रहने वाले लोगों के कार्य का स्वरूप बदले या बस्ती का आकार बदले, उसमें परिवर्तन देखा जा सकता है, लेकिन ये बात है कि वो बस्तियाँ जो हैं वो निरंतर बसती रहती हैं। वहाँ रहने वाले लोग बदल सकते हैं, कार्य का स्वरूप बदल सकता है, उसका आकार बदल सकता है, लेकिन बस्तियाँ निरंतर बसती रहती हैं। ऐसा नहीं होगा कि वो बस्ती वहाँ से गायब हो जाएगी, बस्तियाँ लगातार वहाँ पर जो है वो बसती रहती हैं। अब हमने समझ लिया कि आवास क्या है, आवास की आवश्यकता क्यों पड़ती है, हाँ, या हम मानव बस्ती, मानव अधिवास किसे कहेंगे, इसके स्वरूप किस प्रकार के होते हैं। अब हम थोड़ी चर्चा कर लेते हैं इन बस्तियों के वर्गीकरण पर। ये जो हमें बस्तियां मिलती हैं, अभी थोड़ी देर पहले हमने बात भी, भी की थी कि चाहे वो स्थायी हो या अस्थायी भी हो सकती है, ग्रामीण हो सकती है, नगरीय हो सकती है, तो इस आधार पर हम इन बस्तियों के वर्गीकरण पर चर्चा कर लेते हैं। तो अगर हम बस्तियों का वर्गीकरण देखें तो मुख्य रूप से हम इन्हें तीन आधार पर विभाजित कर सकते हैं। पहला है स्थायित्व के आधार पर। स्थायित्व के आधार पर इसके दो वर्गीकरण हैं, पहला स्थायी बस्तियां और दूसरा अस्थायी बस्तियां। स्थायी बस्तियां मतलब जिन बस्तियों में लोग परमानेंट अपने अधिवास या आवास को बनाकर रहते हैं वो स्थायी बस्तियां होती हैं, और दूसरी अस्थायी। अस्थायी बस्तियों में जैसे हमने थोड़ी देर पहले चर्चा ही की थी कि आ, कुछ ऐसी जनजातियां होती हैं जो पशुचारण करके अपना जीवन व्यतीत करती हैं, या आ, हम ये कहें कि झूम खेती जो जनजातियां करती हैं वो भी एक स्थान से दूसरे स्थान पर लगातार प्रवास करती रहती हैं। तो वो आ, किसी भी एक स्थान पर स्थायी रूप से अपने मकान या अधिवास बनाकर नहीं रह सकते, क्योंकि वो लगातार प्रवास करते रहते हैं। तो ऐसी जनजातियों के द्वारा भी जो बनाई गई बस्तियां हैं, बसाई गई बस्तियां हैं, जो मकान बनाए जाते हैं, वो अस्थायी अधिवास के उदाहरण होते हैं। अब हम बात कर ले कार्य के आधार पर। तो कार्य के आधार पर भी इसके दो वर्गीकरण हैं, पहला ग्रामीण बस्तियां और दूसरा नगरीय बस्तियां। तो ग्रामीण बस्तियां और नगरीय बस्तियों को हम उनके कार्य के आधार पर विभाजित करते हैं। जैसे जो ग्रामीण क्षेत्र के निवासी होते हैं या ग्रामीण बस्तियों में जो लोग रहते हैं वो मुख्य रूप से प्राथमिक कार्यों में ही संलग्न रहते हैं। हम कह सकते हैं कि लगभग पचहत्तर से अस्सी प्रतिशत जनसंख्या जो है वहाँ कृषि कार्य में या फिर मत्स्य पालन में, वानिकी में, खनन में, इस प्रकार से किसी भी प्रकार के प्राथमिक कार्य जो जमीन से जुड़े हुए होते हैं उनमें लगी होती है वहाँ रहने वाली जनसंख्या।
और दूसरी नगरीय बस्तियाँ, तो नगरीय बस्तियों में जो लोग रहते हैं वो द्वितीयक या तृतीयक कार्य में संलग्न रहते हैं। अब हम इन बस्तियों में रहने वाले लोगों की लगभग सत्तर से पचहत्तर प्रतिशत जनसंख्या की यदि बात करें तो हम देखेंगे कि बहुत कम लोग जो हैं ये प्राथमिक कार्य में लगे रहते हैं। अधिकतर जनसंख्या जो है वो यहाँ पर द्वितीयक और तृतीयक कार्यों में ही संलग्न रहती है। जैसे कि अलग-अलग प्रकार की सेवाएँ हो सकती हैं, हाँ, वाणिज्य है, परिवहन सेवा है, उद्योग है, विनिर्माण उद्योग है, इस प्रकार के कार्यों में आ, शोध है, इन सभी कार्यों में यहाँ रहने वाली जो जनसंख्या है, मतलब नगरीय बस्तियों की हाँ, जो जनसंख्या है, वहाँ के लोग जो हैं वो इन्हीं कार्यों में लगे हुए होते हैं। अब ग्रामीण और बस, जो नगरीय बस्तियाँ होती हैं, इनके वर्गीकरण का एक प्रमुख आधार कार्य के साथ ही साथ जनसंख्या भी होती है, लेकिन इसमें आ, बहुत सारी भिन्नताएँ जो हैं वो हमें देखने को मिलती हैं। जैसे जनसंख्या के आकार के आधार पर ही हम इनका विभाजन नहीं कर सकते। जैसे चीन और भारत जैसे जो विकासशील देश हैं, यहाँ जितनी जनसंख्या होती है, घनी आबादी वाले देश हैं ये, तो यहाँ हम देखेंगे कि यहाँ पर जो जनसंख्या रहती है, इन घनी आबादी वाले देशों के जो कुछ गांव हैं, हम पूरे देश की भी नहीं बात कर रहे हैं, हम इन देशों के जो कुछ गांव हैं उनकी जनसंख्या की ही बात करें तो इन देशों के गांवों की जो जनसंख्या है वो पश्चिमी यूरोप और संयुक्त राज्य अमेरिका की जनसंख्या से भी अधिक है। तो हालांकि जनसंख्या एक आधार है ग्रामीण और नगरीय बस्तियों के वर्गीकरण का, लेकिन हम मुख्य रूप से एक यही आधार को नहीं मान सकते। इसके अलावा भी जनसंख्या घनत्व है, जनसंख्या का आकार है और साथ ही साथ जो कार्य है और वहाँ पर मिलने वाली जो सुविधाएं हैं, इन सभी के आधार पर हम ग्रामीण और नगरीय बस्तियों का विभाजन करते हैं। बाद में हम इस पर थोड़ी और चर्चा करेंगे। तीसरा हम देखते हैं बस्तियों का वर्गीकरण आकृति के आधार पर। आकृति के आधार पर यदि हम देखें तो एक तो सन्नत बस्ती होती है, घनी बसी हुई, और दूसरी है प्रकीर्ण। प्रकीर्ण नाम से ही पता चल रहा है, बिखरी हुई बस्तियां। तो इसमें भी हम देखते हैं, जैसे सन्नत बस्ती की यदि हम बात करें या सघन बस्तियों की बात करें तो ये ऐसे क्षेत्र में विकसित होती हैं इस प्रकार की बस्तियां जहां पर बहुत अधिक उपजाऊ प्रदेश देखने को मिलते हैं, जैसे कि तटीय क्षेत्र हो गए या फिर नदियों के जो डेल्टाई क्षेत्र हैं, ये ऐसे क्षेत्र होते हैं जो जहाँ पर की मृदा मिट्टी जो है वो बहुत ज़्यादा उपजाऊ होती है।
तो भूमि के बहुत ज़्यादा उपजाऊपन के कारण यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा जनसंख्या जो है वो निवास करना चाहती है। ठीक ऐसे ही अगर हम मरुस्थलीय क्षेत्र में चले जाएं तो उस मरुस्थलीय क्षेत्र में जहाँ कहीं भी जो पानी के सोर्स मिल गए, छोटा सा तालाब मिल गया, छोटी झील मिल गई, या हम ये कहें कि वहाँ के ज़मीन के किसी भूभाग में अंडरग्राउंड वाटर का कोई अगर सोर्स मिल जाता है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग वहीं पर उसके आसपास ही, उस जल के सोर्स के आसपास ही रहना पसंद करते हैं। क्योंकि किसी भी चीज़ के लिए, चाहे हम घरेलू उपयोग के लिए हो या सिंचाई के लिए हो या उद्योग के लिए हो, जल तो एक महत्वपूर्ण आवश्यकता है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि एक तो ये अधिक उपजाऊ वाली भूमि जहाँ पर भी मिलेगी वहाँ पर इस प्रकार की बस्ती विकसित होती है। और इसकी दूसरी विशेषता यदि हम देखें तो इसमें जो मकान या घर जो होते हैं वो एकदम पास-पास बने होते हैं, सटे हुए होते हैं, उनमें दूरियां बहुत कम होती हैं, क्योंकि वहाँ पर रहने वाले लोग जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा उस पानी के सोर्स का या उस उपजाऊ भूमि का उपयोग करना चाहते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि इन बस्तियों के घने बसे होने का एक और दूसरा जो प्रमुख कारण है वो इनमें सुरक्षा का भाव है। मतलब लोगों को लगता है ना जो आपस में पास-पास बसे हुए हैं तो एक सुरक्षा का भाव कि कभी किसी को ज़रूरत पड़ गई, किसी दुश्मन का आक्रमण हो गया या कोई हिंसक पशु का भी आक्रमण हो गया, युद्ध या किसी भी अन्य प्रकार की स्थिति उत्पन्न हो गई, तो वो सब एक साथ सहयोग की भावना से, सहकारिता की भावना से साथ रहना पसंद करते हैं कि अगर कोई मुसीबत आ गई तो वो एक दूसरे के काम आ पाएँ। तो इस कारण से भी यहाँ पर हमें बस्तियाँ जो हैं, बस्तियों में जो घर हैं वो एकदम पास-पास और सटे बने हुए दे, देखने को मिलते हैं। अगर हम भारत में देखें तो जो सिंधु गंगा का हमारा मैदान है और इसके साथ ही साथ जो अगर हम चीन में चले जाएं तो चीन और थाईलैंड में भी हमें इस जो चीन और थाईलैंड का मैदानी हिस्सा है यहाँ पर भी हमें इस प्रकार की घनी बस्तियाँ बसी हुई देखने को मिलती हैं। और इसके साथ ही जैसे जापान है तो जापान का क्वांटो मैदान है, सघन बसी हुई सन्हत बस्तियां जो हैं वो देखने को मिलती हैं। अब दूसरी प्रकार की जो बस्ती है वो प्रकीर्ण बस्ती है। प्रकीर्ण मतलब बिखरी हुई, तो जैसे नाम से ही पता चल रहा है तो इसकी एक विशेषता, प्रमुख विशेषता तो ये है कि सनहत बस्ती में हमने देखा कि घर जो है वो एकदम पास-पास और सटे हुए बने हुए होते हैं, लेकिन प्रकीर्ण बस्तियों में बहुत बिखरे हुए रूप में हमें घर या आवास जो है वो देखने को मिलते हैं। दूर-दूर घर जो है वो एक, एक घर से दूसरे घर की दूरी काफ़ी होती है। इस प्रकार की बस्तियों में हम देखेंगे कि जो किसान होते हैं वो अपने खेतों में ही घर बनाकर रहते हैं।
यहाँ पर हम देखेंगे कि जिन देशों में जहाँ पर भी बागाती कृषि की जाती है तो वहाँ पर किसान जो हैं वो उन बागानों में या रैंचों में ही अपने घर बनाकर रहते हैं। यदि हम भारत में बात करें तो भारत में इस प्रकार के इस प्रकार की जो बस्तियाँ हैं वो हिमाचल में, सिक्किम और पश्चिम बंगाल के उत्तरी हिस्से में इस प्रकार की बस्तियाँ हमें अधिक बसी हुई देखने को मिलती हैं। तो ये हो गई बस्तियों के वर्गीकरण की बात। बच्चों, अब हम बात कर लेते हैं कि ये जो ग्रामीण बस्तियाँ होती हैं इनके, इनका जो ये आकार मिलता है, ये जो स्वरूप मिलता है, तो ऐसे कौन से कारक हैं जो इन ग्रामीण बस्तियों को प्रभावित करती हैं? तो उन सभी कारकों का पर हम थोड़ी चर्चा कर लें। सबसे पहले तो हम देखते हैं जल आपूर्ति। जल आपूर्ति, मनुष्य के लिए जल तो बहुत अनिवार्य है, उसके बिना हम जीवन की कल्पना नहीं कर सकते। तो जहाँ कहीं पर भी जो बस्तियाँ विकसित होती हैं, चाहे वो ग्रामीण हो या नगरीय बस्तियों की भी हम बात करें, तो जल जो है वो एक महत्वपूर्ण कारक होता है जो इन बस्तियों के विकसित होने के लिए उसको प्रभावित करता है। क्योंकि बात तो वही हो गई कि चाहे हमारे घरेलू उपयोग की हम बात करें, खाना बनाने के लिए, <laughs> खाने के लिए, कपड़े धोने के लिए, और इसके साथ ही साथ आ, किसी उद्योग के लिए, कृषि की यदि हम बात करें तो वहाँ पर सिंचाई के लिए, सभी बातों के लिए हमें जल की आवश्यकता होती है। जल एक अनिवार्य तत्व होता है, हमारे जीवन का एक अहम हिस्सा होता है। तो जहाँ कहीं भी जल के सोर्स मिलते हैं तो वहाँ पर बस्तियाँ जो हैं वो विकसित हो जाती हैं। दूसरा इम्पॉर्टेंट फैक्टर होता है भूमि। तो प्राचीन काल से ही हम देखेंगे कि जो नदी घाटियाँ थी वहाँ पर जो बस्तियाँ हैं, चाहे वो गांव हो या नगर हो, वो विकसित हुई हैं। पहला तो जो इसके ठीक पहले हमने बात की कि जल की आवश्यकता, तो नदी घाटियों में नदी के माध्यम से, झील के माध्यम से जल की आपूर्ति होती है, और वहीं नदी घाटियों में स्थित या हम कहें कि बस्तियों के विकसित होने का दूसरा महत्वपूर्ण कारण वहाँ पर कि जो उपजाऊ भूमि होती है, जो भी नदी घाटी वाले क्षेत्र होते हैं वो बहुत ही उपजाऊ होते हैं, उपजाऊ मिट्टी वहाँ पर मिलती है, जिसके कारण हम प्राचीन काल से ही देखते आ रहे हैं, चाहे हम हड़प्पा की सिंधु घाटी सभ्यता के, चाहे वो गांव हो नगर हो, जिसकी भी बात करें तो अधिकाधिक रूप में हम देखते हैं कि इन नदी घाटियों के आसपास ही ये बस्तियां जो हैं वो विकसित हुई देखने को मिलती हैं।
कारण यहाँ पर उपजाऊ ज़मीन का होना और इसके साथ ही साथ हम देखेंगे जैसे यहाँ जो घरों के प्रकार हैं, आवास का जो प्रतिरूप है उसे भी ये भूमि जो है वो प्रभावित करती है। जैसे कि हम यूरोप में चले जाएँ तो यूरोप का जो दलदली और वहाँ पर जो निचली भूमियाँ होती हैं उनकी वहाँ पर उस जगह में या उस क्षेत्र में ढलवा मैदानी क्षेत्रों में घर जो है वो बनाए जाते हैं। और इसके विपरीत हम देखते हैं कि जो दक्षिण पूर्वी एशिया है, वहाँ पर निचली नदी घाटियों में जहाँ पर निचली नदी घाटियाँ, जहाँ पर चावल की खेती, चावल की कृषि जो है, उन नदी घाटियों में बहुतायत मात्रा में होती है। यहाँ पर प्रमुख रूप से चावल की ही कृषि की जाती है। तो इस दक्षिण पूर्वी एशिया की यदि हम बात करें तो हम देखेंगे कि इन निचली नदी घाटियों में या निचले क्षेत्र में ही अधिकाधिक बस्तियाँ जो हैं वो बसी हुई मिलती हैं। अब हम उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में चले जाएँ तो हम देखेंगे कि जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के जितने भी दलदली क्षेत्र हैं, उनके पास जो घर हैं या वहाँ रहने वाले जो लोग हैं, वो अपने घर एक स्तंभ के ऊपर बनाते हैं। क्योंकि वो एक नीचे का जो क्षेत्र होता है वो एक दलदली क्षेत्र होता है, जिससे कीड़े मकोड़े और अलग-अलग प्रकार के जंतुओं का डर होता है, जिसके कारण वो ज़मीन पर अपने घर नहीं बनाकर थोड़े से उसमें एक आधार दे के या हम कहें कि लकड़ियों के कुछ स्तंभ बनाकर उसके ऊपर अपने मकान या घर का निर्माण करते हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं इसके कारण हमें इन बस्तियों में बने हुए जो मकान हैं, घर हैं, उनमें भी भिन्नता देखने को मिलती है। इसके बाद है गृह निर्माण सामग्री। गृह निर्माण सामग्री मतलब जहाँ पर जिस एनवायरनमेंट में, जिस जलवायु वाले क्षेत्र में जिस चीज़ की अधिकता होती है, उसके आधार पर ही हमें उन बस्तियों में मकानों के मकानों में जो उपयोग किए जाने वाली सामग्री है, उसकी अधिकता, प्रमुखता जो है वो देखने को मिलती है। जैसे कि यदि हम वन क्षेत्रों में चले जाएं, घने वन आच्छादित क्षेत्रों में, तो वहाँ पर के जो मकान या घर हैं वो लकड़ियों से बनाए जाते हैं। यदि हम अफ्रीका के सवाना प्रदेश में चले जाएं तो वहाँ पर जो घर बनाए जाते हैं वो कच्ची ईंटों से उसका निर्माण किया जाता है। और अगर हम ध्रुवीय क्षेत्र में चले जाएं तो ये भी हमें पता है कि ध्रुवीय क्षेत्र में जो जनजाति होती है, एस्किमो, उनका जो घर होता है इग्लू, वो बर्फ से बनाए जाते हैं। तो ये भी एक प्रमुख फैक्टर है। और नेक्स्ट है सुरक्षा। अलग-अलग प्रकार की जितनी भी जो राजनैतिक अस्थिरता होती है या युद्ध है या किसी भी प्रकार से दुश्मनों से जो सुरक्षा का भाव है या उनके प्रति जो एक डर होता है, उस डर से सुरक्षा का भाव भी बस्तियों के बसने के लिए, मकानों के बनने के लिए उसे प्रमुख रूप से प्रभावित करता है।
इसीलिए हम देखेंगे कि भारत में भी यदि हम चले जाएं प्राचीन समय में जो भी वहाँ के राजा महाराजा जो भी होते थे और उनके जो किले होते थे, जो दुर्ग बनाए जाते थे, वो किसी ऊंचे पर्वतीय क्षेत्र, ऊंचे पहाड़ी क्षेत्र में और किसी द्वीप में ही बनाए जाते हैं, बनाए जाते थे। और इसके पीछे जो है वो सुरक्षा का भाव होता था। आसपास के जंगली जानवर के साथ ही साथ युद्ध, आक्रमण, इन सभी चीज़ों से सुरक्षा के कारण तब ये जो किले हैं या घर जो हैं या अधिवास जो हैं वो इन्हें, इन्हीं प्रकार, इन्हें ऊंचे पर्वतीय क्षेत्र या द्वीपों में ही बनाए जाते थे। अब इन सब के अलावा हम देखें तो कुछ नियोजित बस्तियां होती हैं। जैसे अगर हम वर्तमान में बात करें तो ये सभी फैक्टर तो काम करते ही हैं और साथ ही साथ कुछ नियोजित गांव भी जो हैं वो बसाए जाने लगे हैं और इन गांवों को आदर्श गांव की संज्ञा जो है वो दी जाती है। ये गांव वहाँ पर रहने वाले ग्रामीण या गांव वाले जो हैं वो उनके द्वारा नहीं बसाया जाता। ये बस्तियाँ, ये ग्रामीण बस्तियाँ जो हैं वो शासन के द्वारा बसाई जाती हैं और वहाँ पर सरकार के द्वारा इन वहाँ जो रहने वाले लोग हैं उनके लिए आवास, जल, भूमि या हम कहें कि जो मूलभूत और अन्य सुविधाएं हैं उन सभी को ध्यान में रखकर वहाँ रहने वाले लोगों के लिए ये सभी चीज़ें जो हैं वो उपलब्ध कराई जाती हैं और एक सुनियोजित तरीके से या प्री प्लान तरीके से इन बस्तियों को बसाया जाता है। यदि एग्जाम्पल आपसे पूछा जाए तो हम चले जाएं इथियोपिया में। इथियोपिया में हम देखेंगे कि यहाँ पर जो इस प्रकार की बस्तियाँ हैं, इस प्रकार की जो सुनियोजित बस्तियाँ बसाई जाती हैं उन्हें ग्रामी ग्रामीणीकरण योजना के अंतर्गत बसाई गई बस्तियाँ कहा जाता है। और साथ ही साथ जैसे हम भारत में चले जाएं तो भारत में जो इंदिरा गांधी नहर है, वहाँ पर उस नहर क्षेत्र में जो कुछ मतलब उस नहर क्षेत्र में नहरीकरण करके जो आसपास की बस्तियों को बसाया गया है वो भी इसी प्रकार की नियोजित बस्ती के अंतर्गत ही शामिल किया जाता है। तो एक छोटे प्रश्न के रूप में आपसे ये पूछा भी जा सकता है कि नियोजित बस्तियां क्या है, या एक ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि ग्रामीणीकरण योजना के अंतर्गत किस देश में इस प्रकार की ग्रामीण बस्तियां बसाई जाती हैं या इथियोपिया में किस योजना के तहत इस प्रकार की बस्तियां बसाई जाती हैं या भारत में इस प्रकार की बस्ती के आ, कौन से उदाहरण हैं। तो इस प्रकार से एक छोटे प्रश्न के रूप में भी आपसे पूछा जा सकता है, तो इसको भी आपको थोड़ा सा तैयार करना होगा।
हमने देखा कि ग्रामीण बस्तियों में जो आवास बनाए जाते हैं वो कौन-कौन से फैक्टर से प्रभावित होते हैं। इसके बाद हम बात कर लेते हैं ग्रामीण बस्तियों की विशेषताओं पर।
ग्रामीण बस्तियों में जो लोग रहते हैं, उनका सीधा संबंध भूमि से होता है। इसके साथ ही यहाँ के जो निवासी होते हैं, वो मुख्य रूप से प्राथमिक व्यवसाय जैसे कि मत्स्य पालन, कृषि, खनन आदि में संलग्न होते हैं। साथ ही यहाँ कृषि जो है, वो यहाँ के लोगों का प्रमुख व्यवसाय तो होता ही है और खनन या मत्स्य पालन के अतिरिक्त हम देखें कि मुख्य रूप से कृषि कार्य ही किया जाता है। ग्रामीण बस्ती के मकान स्थानीय उपलब्ध सामग्री से निर्मित होते हैं। फिर चाहे वो घास फूस हो या कोई पत्थर वहाँ पर मिल रहा है पहाड़ी इलाके में तो उससे संबंधित मतलब जो भी वहाँ पर स्थानीय सामग्री उपलब्ध होती है, उसी आधार पर वहाँ पर आवास का निर्माण किया जाता है। ग्रामीण बस्ती के मकानों की कोई सुनिश्चित योजना नहीं होती। ये वहाँ पर उपलब्ध भूमि के आधार पर और उनकी सुविधा के अनुसार बना लिए जाते हैं। यहाँ मकानों के प्रायः दो भाग होते हैं। एक हिस्से में परिवार के सदस्य रहते हैं और दूसरे हिस्से में पशुओं के निवास के लिए निर्माण किया जाता है। ग्रामीण बस्तियाँ जल की सुविधा को ध्यान में रखकर बनाई जाती हैं। मतलब जहाँ पर जल आसानी से उपलब्ध हो पाए, उसी के आसपास आवास जो है वो विकसित हो जाते हैं। साथ ही साथ हम ये देखेंगे कि गाँव के जो निवासी होते हैं, उनमें सहयोग और सहकारिता की भावना अधिक होती है। नेक्स्ट है, ग्रामीण बस्तियों में जीवन यापन की सुविधाएँ, नगरों में जो सुविधाएँ उपलब्ध होती हैं, उनकी अपेक्षा बहुत कम होती है। ये सभी ग्रामीण बस्तियों की विशेषताएँ हो गई और ये आपसे शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में भी पूछे जा सकते हैं कि ग्रामीण बस्तियों की विशेषताओं पर एक चर्चा कीजिए। अब ग्रामीण बस्तियों की समस्याएँ। बच्चों, हमने ग्रामीण बस्तियों की विशेषताएँ देखी, वहाँ पर मिलने वाले जो आवास हैं उनको प्रभावित करने वाले कारकों पर भी चर्चा की और उनके प्रतिरूप पर एक नज़र डाली। अब इसके बाद हम देखते हैं कि जो ग्रामीण बस्तियाँ होती हैं या वहाँ पर जो अधिवास विकसित होते हैं उनमें किस प्रकार की समस्याएँ जो हैं वो आ, हमें देखने को मिलती हैं। तो सबसे पहला है उनमें पेयजल का अभाव। जो संसार या हम पूरे विश्व की भी बात करें तो विश्व के जो अधिकतर गाँव हैं वहाँ पर पेयजल एक गंभीर समस्या है। वहाँ पर जो महिलाएँ निवास करती हैं या जो बच्चे रहते हैं उनको कई किलोमीटर दूर से पानी लाना पड़ता है। और स्पेशली यदि हम किसी रेगिस्तानी क्षेत्र के गाँव या पर्वतीय भाग में किसी ग्रामीण अधिवास की बात करें तो वहाँ पर तो पेयजल की समस्या जो है वो अत्यंत गंभीर समस्या है।
दूसरा है जलवाहित रोग। मतलब पेयजल की गुणवत्ता भी, पेयजल की उपलब्धता की समस्या तो होती ही है, साथ ही पेयजल की गुणवत्ता भी बहुत अच्छी नहीं होने के कारण वहाँ जल से होने वाली जो बीमारियाँ हैं, जो पानी से फैलती हैं, जैसे हैजा है, पीलिया है, ये जो रोग होते हैं या बीमारियाँ हैं, वहाँ पर बहुत अधिक फैलती हैं। तीसरा है बाढ़ और सूखा। हम दक्षिण एशिया के जितने भी देश हैं, वहाँ के गाँव में चले जाएँ तो हम देखेंगे कि वहाँ पर बाढ़ और सूखे दोनों की ही मार जो है उन्हें उन ग्रामीण अधिवासों को झेलनी पड़ती है और सिंचाई के अभाव में सूखा पड़ने पर वहाँ कृषि से जो फ़सलों का उत्पादन होता है, उन्हें भारी क्षति होती है, बहुत ज़्यादा हानि उठानी पड़ती है। नेक्स्ट है कचरे की समस्या या सीवरेज की समस्या। तो ये तो बहुत एक गंभीर समस्या होती है गाँवों में, चाहे हम वहाँ पर जो शौचालय होते हैं और स्पेशली महिलाओं के लिए इस चीज़ में कठिनाई उठानी पड़ती है उन्हें और साथ ही साथ जो कचरे के निस्तारण की समस्या होती है, इसके कारण भी उन्हें अनेक रोगों का शिकार होना पड़ता है। तो ये दोनों ही व्यवस्थाएँ जो हैं वहाँ पर सुचारू रूप से संचालित नहीं हो पाती। नेक्स्ट है मानव और पशु एक साथ। पशुओं को और उनके चारे को अपने घर में या घर के ही पास घेरे में रखना किसानों की मजबूरी होती है और इसके लिए उन्हें अनेक रोगों के फैलने का भी खतरा बना हुआ रहता है। फिर अगला है परिवहन और संचार साधनों का अभाव। अधिकतर हम देखते हैं कि गाँव में परिवहन से संबंधित और संचार से संबंधित, मतलब वहाँ पर परिवहन से संबंधित सुविधाओं की हम बात करें तो जैसे सड़कें हैं तो सड़कों में भी पक्की सड़कों का अधिकतर हमें अभाव देखने को मिलता है। या फ़ोन संचार से संबंधित जो सुविधाएँ हैं उनकी भी समस्या बनी हुई रहती है। तो ये दोनों ही जो परिवहन और संचार के साधन हैं उन, इस बात की सुविधा वहाँ पर किसी भी ग्रामीण क्षेत्र में बहुत अच्छी जो है अच्छी सुविधा वहाँ रहने वाले निवासियों को नहीं मिल पाती है। तो ये सभी जो हैं वो किसी भी ग्रामीण बस्तियों में समस्याएँ आम रूप में देखने को मिलती हैं, जो कि हमें नगरीय क्षेत्र में इस प्रकार की कोई असुविधा नहीं होती।